हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ के science के चैप्टर Atoms and Molecules के एक्सरसाइज 1 को हम सॉल्व करेंगे। ये NCERT से लिया गया क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा गया कि एक सैंपल है, कितना मास है उसका, 0.24 ग्राम उस सैंपल का मास है। उस सैंपल में एक कंपाउंड है, उस कंपाउंड में oxygen और boron है, oxygen और boron का कंपाउंड है। और एनालिसिस से ये पाया गया कि उसमें 0.096 ग्राम boron है और 0.144 ग्राम oxygen है। हमें कैलकुलेट करना है the percentage composition of the compound by weight. मतलब क्या है, इस कंपाउंड में क्या-क्या है, boron है और oxygen है। तो boron कितने परसेंटेज में है, boron का परसेंटेज कितना है इस सैंपल में और oxygen का परसेंटेज कितना है इस सैंपल में, ये हमें पता लगाना है। तो percentage of oxygen, percentage oxygen कितना परसेंट है, percentage of oxygen in that sample of oxygen, ये कितना होना चाहिए। सबसे पहले तो देखिए oxygen कितना पार्ट होगा इसमें, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो देखेंगे oxygen कितना है, इतना है 0.144 ग्राम। कितना में, पूरा सैंपल कितना का है, इतना में point two four, zero point two four gram. तो ये हो गया oxygen का पार्ट, इतना पार्ट oxygen है। अब पार्ट से परसेंटेज कैसे पता करें, इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड इतना परसेंट होगा oxygen. ओके, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस ग्राम को, ग्राम को यूनिट को कैंसिल कर देंगे हम लोग। फिर देखिए डेसिमल पॉइंट यहाँ से हटाएंगे तो न्यूमरेटर में हम 100 मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि डेसिमल पॉइंट के बाद दो डिजिट्स हैं। यहाँ से हटाएंगे तो डिनोमिनेटर में हमें 1000 मल्टीप्लाई करना होगा, क्योंकि डेसिमल पॉइंट के बाद तीन डिजिट्स हैं। तो यहाँ से सिंपली आप दो ज़ीरोज़ को और यहाँ से दो ज़ीरोज़ को कैंसिल कर दे और यहाँ एक ज़ीरो इसे कैंसिल कर देगा। अब देखिए twenty four, twenty four into six, twenty four into six is equal to one forty four. तो ये कितना बन गया, six into ten that is equal to sixty. तो 60% oxygen इस सैंपल में 60% है। boron के लिए भी कैलकुलेट करना है क्या, आप इन दोनों को जोड़ के देखें, दिस वन और दिस वन, इन दोनों को जोड़ के देखें आपको ये मिलेगा। इसका मतलब और कुछ नहीं है, सिर्फ boron और oxygen ही है और कुछ नहीं है। इसका मतलब क्या बना, इसका मतलब यही बना कि अगर 60% oxygen होगा, 100 में 60 अगर oxygen होगा तो बाकी boron होगा, तो 100 में 40 boron होगा, दैट मीन 40% boron होगा। फिर भी अगर आप कैलकुलेट करना चाहें तो percentage, percentage of, percentage of boron, percentage of boron in that sample is equal to, boron कितना है 0.096, सो 0.096 इतना ग्राम। कितना में पूरा सैंपल कितना का है, इतना का है, सो 0.24 ग्राम। ये तो हो गया बोरॉन का पार्ट। अब परसेंटेज के लिए हम 100 मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतना परसेंट। क्या करना है हमें, यहाँ से ग्राम और ग्राम कैंसिल हो गया, यूनिट कैंसिल हो गया। अब देखिए यहाँ से इस चीज़ को, इस पॉइंट को हटाएंगे तो न्यूमरेटर में हम 100 मल्टीप्लाई करेंगे, इस पॉइंट को हटाएंगे तो डिनोमिनेटर में हमें 1000 मल्टीप्लाई करना होगा। अब यहाँ से आप ये दो ज़ीरोज़ कैंसिल कर दें और यहाँ से एक और यहाँ से एक ज़ीरो कैंसिल कर दें। अब twenty four, twenty four into four is ninety six, so twenty four into four is ninety six, so into four is ninety six. तो ये क्या बन गया, four into ten that is forty, so that is equal to forty इतना परसेंट। तो बोरॉन 40% है इस सैंपल में और oxygen 60% है इस सैंपल में। तो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, वहाँ क्लिक, क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि स्टैंडर्ड नाइन्थ के लिए atoms and molecules चैप्टर के सारे वीडियोस का जो playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो I hope कि अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।